नमस्कार दोस्तों, RKMS channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और आपके लिए मैं आज बहुत ही सरल सवाल लेकर आया हूँ। देखते हैं सवाल क्या है कि सवाल एक्सरसाइज तीन दशमलव चार का दूसरे का तीसरा है कि दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है, इस संख्या का नौ गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दो गुना है, संख्या क्वेश्चन मार्क यानी ज्ञात कीजिए। बहुत ही सरल सवाल है। देखिए क्या है, इस प्रकार के सवालों में हम इकाई व दहाई का अंक मानते हैं। तो मैं क्या हूँ, मैं सबसे पहले दहाई का अंक मानता हूँ, ठीक है। दूसरा क्या मानता है मुझे नहीं पता, लेकिन मैं मानता हूँ। तो माना माना दहाई का अंक बराबर x तथा इकाई का अंक बराबर y। हमने ये दहाई का अंक और इकाई का अंक मान लिया। तो संख्या बराबर दस गुणे दहाई का अंक प्लस इकाई का अंक, ये एक तरीके से फार्मूला होता है। तो इस हिसाब से दस दहाई का अंक हमारा x है प्लस इकाई का अंक हमारा y है, ये हो जाएगी हमारी संख्या, ठीक है। अब देखिएगा ध्यान से कैसे, मान लो इक्कीस है तो इक्कीस में दो अंक होते हैं, दो और एक। अब देखिए गुणा दस लिखा है तो दो में दस से गुणा कर दो, दस दूनी बीस हो जाएगा और एक इक्कीस हो जाएगा, हो गया ना। यानी कि दहाई में दस से गुणा होती है। उसके बाद इकाई को जोड़ दें तो दस दूनी बीस और एक इक्कीस, यानी कि संख्या हमारी इक्कीस हो जाएगी। अब मान लो इकहत्तर है अगर, तो दहाई में दस से गुणा होती है, सात दशामन सत्तर और प्लस एक इकहत्तर, ठीक है, ओके। अब चलते हैं प्रश्न के अनुसार। प्रथम शर्तानुसार क्या कह रहा है, दो अंकों की संख्या के अंकों का योग, यानी कि अंकों का योग मतलब दोनों को जोड़ दें सीधे सीधे, बस हो गया संख्या के अंकों का योग। हम्म अंकों का योग बराबर नौ, यानी कि x और y दोनों को जोड़ेंगे तो हम नौ प्राप्त करेंगे। ठीक है, अब थोड़ा देखिए इसमें पलटने से बनी संख्या भी है, तो संख्या के अंकों को पलटने पर या लिख देते हैं संख्या के अंकों को पलटने पलटने पर बनी संख्या बनी नई संख्या बराबर। पलटने का बहुत ही सरल आंसर, जो इकाई है वो दहाई बन जाएगी, जो दहाई है इकाई बन जाएगी, यानी कि यहाँ पे दस एक्स प्लस वाई है तो यहाँ पे उल्टा हो जाएगा दस वाई प्लस एक्स, यानी दस वाई प्लस एक्स, बस। ठीक है, इसका आगे प्रयोग होगा। देखो क्या कहा है इसने, द्वितीय शर्तानुसार लिख लेते हैं फिर बताते हैं। देखो आपको द्वितीय शर्तानुसार, देखिए संख्या बहुत ही सरल है, ध्यान समझना, बराबर नई संख्या। ठीक है, अब इसने देखो क्या कहा कि इस संख्या का नौ गुना, मतलब इस संख्या का जो प्रेजेंट टाइम संख्या है, यानी कि ये वाली नौ गुना। ठीक है, क्या कहा, ठीक है, संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या यानी कि नई संख्या का दोगुना है, बस इतना अगर निकाल लिया आपने पूरा सवाल हल। कैसे, देखिए नौ गुणे संख्या हमारी दस एक्स प्लस वाई ये लिखी हुई है, देखो यहाँ पर बराबर दो, नई संख्या हमारी ये है दस वाई प्लस एक्स, बस हल कर लेते हैं, नौ दस नब्बे एक्स प्लस नौ वाई बराबर दो दशमलव बीस बाई बराबर दो एक्स।
सारी चीज़ इधर ले आते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, तो नब्बे एक्स और इधर का दो एक्स ले आए, माइनस का दो एक्स प्लस नौ वाई है, ये इधर ले आए, माइनस का बीस वाई बराबर जीरो। अब नौ नब्बे एक्स से दो एक्स किया अट्ठासी एक्स, माइनस गिनती बड़ी है प्लस की छोटी, तो माइनस निशान, बीस में से नौ के ग्यारह, बाई बराबर जीरो। ये तो बहुत ही सरल सवाल हो गया। लिख दो दोनों तरफ ग्यारह से भाग करने पर, दोनों तरफ ग्यारह से भाग करने पर, तो ये हो जाएगा ग्यारह अट्ठे अट्ठासी आठ एक्स माइनस बाई बराबर जीरो। अब भाई देखिए, भले ही विलोपन विधि का प्रयोग करो, लेकिन यहाँ पे तो सीधे सीधे बाई बराबर आठ एक्स आ गया है, लेकिन चूंकि हमको विलोपन विधि का प्रयोग करना है, देखिए जब सवाल ने कहा है तो हम सवाल के अनुसार ही चलेंगे, क्योंकि सवाल ने शुरुआत में ही लिख दिया था, अपनी किताब देखना शुरुआत में ही, कि विलोपन विधि द्वारा हल कीजिए यदि इसका अस्तित्व है तो, और अस्तित्व तो आ रहा है, तो हम विलोपन विधि द्वारा ही इसको हल करेंगे। तो विलोपन विधि द्वारा हल करने के लिए क्या करना पड़ता है हमको, दोनों समीकरणों को ऊपर नीचे लिखना है। तो समीकरण एक हमारा ये है, तो x प्लस वाई बराबर नौ, ये समीकरण हमारा दो है और ये समीकरण हमारा एक है। ठीक है, अब देखिएगा ये माइनस का ये प्लस का, तो सेम क्या लिखेंगे, जोड़ने पर। हमने यहाँ पे समीकरण दो में समीकरण एक को जोड़ने पर क्यों लिखा, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो हम समझ जाएंगे कि आपको ये सवाल समझ में आ गए हैं या आते हैं, या आपने हमारे पिछले वीडियो देखे हैं। अगर इसका आंसर नहीं दे पाते हैं तो आप पिछले वीडियो देखिए, उसमें लिखा हुआ है ये क्यों ऐसा है। तो जब समान चिन्ह असमान चिन्ह और समान संख्या होती तो घट जाएगा, और आठ एक्स और एक एक्स नौ एक्स बराबर नौ जीरो का नौ, तो x बराबर नौ बटे नौ, तो नौ इक्कन नौ, यानी कि x बराबर हमारा एक हो गया। अब जब x बराबर एक हो गया तो इसको यहीं पर हल कर लेते हैं, यानी कि x का मान, x का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक हमारा ये है x प्लस वाई बराबर नौ, x प्लस वाई बराबर नौ, तो हम x का जगह पर एक रखेंगे प्लस वाई बराबर नौ, तो y बराबर नौ माइनस का एक, यानी कि y बराबर हमारा हो जाएगा आठ। ठीक है, अब हमको x y का मान मिल गया, तो अभीष्ट संख्या निकालनी है। अतः अभीष्ट संख्या बराबर दस एक्स प्लस वाई, ये देखिए दस एक्स प्लस वाई यानी दस गुणे एक्स प्लस वाई, तो यानी कि दस एक्स का मान एक प्लस वाई, वाई का मान अभी भी आया है आठ, ये रहा, तो दस इक्कन दस प्लस आठ तो बराबर हो गया अठारह, यानी कि हमारी अभीष्ट संख्या आ गई है अठारह। अब ये आंसर हमारा सही है या गलत है, इसको जांच भी हम कर सकते हैं। तो क्या कह रहा है कि दोनों संख्याओं का योग नौ है, तो अठारह जो है आठ और एक नौ हो गया। ठीक है, अब क्या कह रहा है कि इस संख्या का नौ गुना, इसका नौ गुना कर दो, कितना हो जाएगा? हम्म, कितना हो जाएगा बताइए? एक सौ बासठ होगा। और फिर कह रहा, क्या कह रहा है कि अगर अंकों को पलटने से बनी संख्या दो गुना होगा तो अंकों को पलट दो, यानी कि इसको आगे पीछे कर दो, यानी हो जाएगा इक्यासी। और कह रहा है इसका दो गुना है तो दो गुना कर दो, दो इक्कन दो और आठ दूनी सोलह, देखो आ गया सेम। तो यानी कि हमारा आंसर सही है। इस प्रकार से आप परीक्षा में आंसर भी अपना चेक कर सकते हैं कि आपका सही है गलत है। ठीक है, तो कैसा लगा सवाल हमारा? अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट अवश्य करें और किसी, किसी बच्चे की सहायता भी कर दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।